हेलो एवरीवन वेलकम अगें टू लन्विर देतीमन आज हम करेंगे सेवन्थ क्लास का सिक्स चैप्टर के कुश्चन अंसर राजिस्थान के प्रमुक्ष शाशक तो चैप्टर आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है और चलिए अब यहां कुश्चन के आंसर देने की को पर करता है यह सभी कुश्चन अंसर आप लोगों के लिए बहुत इंपोर्टेंट रहेंगे और वीडियो जो है वो बार बार देखना है यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करिए ताकि आपको आगे वाले जो भी वीडियो आते हैं वो करें कुश्चन वन देखिए प्रत्वी राज चोहान का शाशनकाल था ग्यारा सो सततर इसवी से ग्यारा सो बानवे इसवी तो प्रत्वी राज चोहान के समय के बारे में कई वार एक्जाम में पूछा भी गया है तो इनका याद रखिएगा ग्यारा सो सततर से ग्यारा सो प्रत्वी राज चोहान के माता पिता का क्या नाम था तो इनके पिता का नाम था सौमेश्वर और इनकी माता का नाम था करपूरी देवी ठीक है याद रखिएगा कि इनके पिता का नाम सौमेश्वर था और इनकी माता का नाम था करपूरी देवी और जब प्रत्वी राज च बार भी इन्मों नहीं संभाला था Next दिखिये question थर्ड है प्रत्वी राज चोहान के दरवार के प्रमुक कवी और विध्वान थे तो इनके दरवार के प्रमुक कवी और विध्वान कौन-कौन रहे हैं जो की पूछा गया है एक्जाम में कई बार सभी याद रहने जरूरी हैं विद्यापती, गौड, वागीश्वर, जयानक, विश्वरूप, जनार्दन, चंदवर्दाई और प्रत्वी भट ठीक है? दुबारा से बोल देती हूं विद्यापती, गौड, वागीश्वर, जयान प्रत्वी राज रासों की रचना किस ने की? प्रसिद ग्रंत जो है प्रत्वी राज रासों, इसकी रचना करने वाले थे चंदवर्दाई और प्रत्वी भट ठीक है? और ये बहुत ही बड़े योग्य ग्यानी थे, इन्होंने बढ़ जड़कर प्रत्वी राज चोहान के बारे में लिखा है, नेक्स्ट दिखिए, कुश्चन 6, महारणा कुम्भा का शाशन काल क्या रहा? तो ये भी एक महान शाशक रहे हैं, महारणा कुम्भा, तो प्रतिया वन्स के शाशक रहे हैं, इनका जन्म होता है 1417 इस्वी में, और इनका शाशन का समय है 1433 से 1468 इस्वी, और 1433 इस्वी में मेवार की राज सिंगाशन पर बैठे थे, नेक्स्ट दिखिए, कुश्चन 7, महारणा कुम्भा का जन्म कब हुआ था? तो मैंने अभी आ और 1468 में इनकी मृत्यों हो जाती है, महारणा कुम्भा मेवार के शाशक कब बने? तो वही कुश्चन है, लौट वेर के वही कुश्चन जो है वो पूछ लिया जाता है, बस सेंटेंस जो है वो बदल जाते हैं, तो यहां पर 1433 इस्वी में मेवार की रा सिंगाशन पर बै ठीक है? दोनों ही लाइने करेक्ट हैं. विजे इस्तम का निर्मान किसने करवाया? तो इसका निर्मान करवाया था महारणा कुम्भा ने, ठीक है? तो महारणा कुम्भा ने जब गुजरात विजे किया था, तो उस समय उस उपलक्ष में विजे के उपलक्ष में उन्होंने विजय इस्तम का निर्मान जो है वह करवाया था, ठीक है, कहते हैं कि सबसे ज़्यादा जो निर्मान है मेवाड में वो महाना कुम्बा के द्वारा ही करवाये गए थे, नेक्स्ट दिखिए, महारान कुम्बा के व्यक्तित्व में किसका त्रमेणी संगम है, तो यहाँ पर इनके व्यक्तित्व में कटार, कलम और कला इसका त्रमेणी संगम दिखाई देता है, मेवाड का स्वन युक कहा जाता है महारान कुम्बा के शाशनकाल को, क्योंकि मेवाड में 84 दुर्गों में से 32 दुर्गों का निर्मान कुम्बा की द्वारा करवाया गया था, तो हम देखते हैं जो मिवाड में बने हुए बहुत सारे दुर्ग तो जिसमें अधिकतर दुर्ग किसने इसका निर्मान करवाया महाराना कुम्बा ने मिवाड की कितने दुर्गों का निर्मान महाराना कुम्बा ने करवाया तो वीर विनोद जो शामल दास का ग्रंत है तो उसमें ये लिखा हुआ है कि 84 में से 32 दुर्गों का निर्मान करवाया था महाराना कुम्बा ने कुम्बा द्वारा निर्मित प्रमुख दुर्ग है तो देखिए यहां पर अचल गड़ दुर्ग बसंत दुर्ग भौमट दुर्ग मचान दुर्ग कुम्बल गड़ दुर्ग चित तौड़ गड़ इसका निर्मान करवाने वाले थे महाराना कुम्बा ठीक है और इसके साथ साथ चित तोड़गर दुर्ग में इस्थित है विजे इस्तम जिसे हम कीर्थी इस्तम भी कहते हैं तो ये निर्मान कराने वाले थे महाराना कुम्भा कुंबाद्वारा रचित प्रमुक संगीत ग्रंत कौन-कौन से है तो यहां पर संगीत मिमान सा, संगीत राज और सून प्रवन, यह सबी संगीत ग्रंत हैं जो की महारणा कुंबाद्वारा रचित है अगला देखिए, question 15 है, महाराण कुम्भा ने कौन सी उपादी धारन की थी? महाराण कुम्भा ने महाराजा धिराज, रायरायन, महाराणा, दान गुरू, हाल गुरू, परम गुरू, चाप गुरू, राज गुरू, ये सभी जो उपादियां थी, वो धारन कर रखी थी महार महाराण कुम्भा ने, याद रखिएगा महाराजा धिराज, रायरायन, महाराणा, दान गुरू, हाल गुरू, परम गुरू, चाप गुरू और राज गुरू, महाराण सांगा का शाशन काल रहा, तो महाराण कुम्भा के बाद जो राजपूत शाशक हैं, वह हैं महाराण सांगा तो इनका वास्तविक नाम था संग्राम सिंग ठीक है और 1509 इस वी में शाषन सम्हालते हैं और 1528 तक इनका शाषन का समय रहता है नेक्ष्ट दीखिए राना सांगा का वास्तविक नाम क्या था तो इनका वास्तविक नाम था संग्राम सिंग Q18 है राणा सांगा किसके पुत्र थे तो यह है राणा रायमल के पुत्र थे Next देखिए Q19 है राजपूतों को संगटित करके एक छत के नीचे लाने वाले मेवाड के शाशक थे राजपूतों को संगटित करके एक छत के नीचे लाने वाले मेवाड के शाशक कौन थे महाराना सांगा जिन्होंने सभी राजपूतों को संगटित करके एक छत मे लेकर आये थे Question 20 देखिए महाराना सांगा के सरीर पर कितने गहाओ थे तो राणा सांगा जो थे जिन्होंने दिल्ली, गुजरात, मालवा और मुगलों से संघर्स किया था और देश की या राज्य की बहदुरी से रक्षा की थी ठीक है तो इसी वीरता के कारण जो है इनको जाना जाता है पराकरमी योद्धा के रूप में हम जानते हैं और इनके स करीर पर लगभग असी घाव थे ठीक है नेक्ट देखिए माल देव का शाषन काल था तो थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है माल देव का शाषन काल था तो माल देव जो की राठोड बंस के शाषक रहे हैं इनका शाषन का समय था 1532 से 1562 इसवी तक का नेक्ष देखिए माल देव किसके पुत्र थे माल देव किसके पुत्र थे तो ये मारवाड के राओ गांगा के बड़े बेटे थे ठीक है किसके पुत्र थे राठोड वंस के जो राओ गांगा थे इनके जेश्ट पुत्र थे माल देव मालदेव ने कितने युद्ध किये थे तो इन्हों ने बावन युद्ध किये थे और 58 परगणों पर भी अधिकार किया था ठीक है अपने समय में इन्हों ने कुल 52 युद्ध किये और इनके साथ साथ चोटे बड़े 58 परगणों पर अधिकार किया था मालदेव ने नेक्स्ट देखिए मालदेव ने किन दुर्गों का निर्मान करवाया तो हमने अभी महाना कुम्बा के बारे में देखा था कि 84 दुर्गों में से 32 दुर्ग का निर्मान महाना कुम्बा ने करवाया था जिसमें कुंबलगर्ड, चितोरगर्ड, विजय इस्तम, अचलगर्ड, बसंती दुर्ग, भौमट दुर्ग ये सभी प्रसिद्ध हैं। तो मालदेव ने करवाया सोजद दुर्ग, मालगोट दुर्ग और पोकरण दुर्ग। इनका निर्मान कराने वाले थे मालदेव. मालदेव का देहान्त कब हुआ था? इनका देहान्त हुआ था 1562 इस्वी में. तो मैंने आपको बताया इनके शाशन का समय, 1532 में शाशन समहालते हैं और 1562 इस्वी में इनका देहान्त हो गया था. किसने मालदेव को हस्मत वाला शाशक कहा यानि बहुत ही तागतवर बहुत ही important line है एक्जाम में आ सकती है कि मालदेव को फार्शी इतिहासकारों ने हस्मत वाला शाशक कहा था ठीक है तो आज हम यहीं तक करेंगे और इसके बाद हम इसी चैप्टर के question answer start करेंगे नेक्स्ट वीडियो में जब तक आप इनको बारवर रिवाइस करिए जितने भी चैप्टर हो चुके हैं इनको आप बारवर पढ़िए बारवर सुनिए जिससे कि आपको यह याद हो जाएं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू